आज हम लोग पढ़ेंगे Ramayan book two canto one the heir apparent का समरी। हिंदी में आपको शॉर्ट में एक्सप्लेन कर देंगे। तो स्टार्ट करते हैं। तो भरत अपने नाना जी के वहाँ गए हैं, क्योंकि उन्हें मैसेज आया था, उन्होंने ओबीडिएंटली उनका पालन किया है। और वहाँ पे वो अपने साथ शत्रुघ्न को लेके गए हैं। वहाँ उनका बहुत केयर हो रहा है, वहाँ सब उनका बहुत मतलब उनको लव कर रहे हैं, उनको वहाँ बहुत अच्छा लग रहा है। एंड then जो अश्वपति है, उनके नाना जी, वो उनको बहुत प्यार करते हैं। अपने जैसे सन को या, या फिर अपने जो उत्तराधिकारी को जैसे प्यार करें उतना प्यार करते हैं। फिर बताया जा रहा है कि वो जो पापा घर में छोड़ के आए वो उन्हें भूले नहीं है, वो उनके दिमाग में है और उनके पापा भी उनको नहीं भूले, ना वो अपने पापा को भूले ना उनके पापा उनको भूले कि उनके बेटे उनसे दूर है। दोनों ही एक दूसरे को याद कर रहे हैं और दोनों को कंपेयर किया जाता है वरुण से और इंद्र से। फिर अब बताया जा रहा है कि जो दशरथ है उनके लिए चारों बेटे सेम है, इसके लिए वो बोलते हैं कि उनके बॉडी के मतलब उनका सोल सबके लिए सेम इक्वल है, डिवाइडेड है और सब लोग वो सबसे बराबर का प्यार करते हैं। लेकिन उन सब में से बेस्ट कौन है, अब दशरथ ये बताना चाहते हैं। तो वो कहते हैं कि सबसे बेस्ट लेकिन राम है। क्यों? उनके सब वर्च्यूज़ बताते हैं कि वो ब्यूटीफुल है, स्ट्रॉन्ग है, जेलस फ्री है, जेलस नहीं करते, उनको जेलसी नहीं होते और फो ऑफ रॉन्ग मतलब जो गलत करते हैं उनके वो एनिमी है, वो जो उनके फादर के वर्च्यू है सारे उनको ब्लेस्ड है, ऐसे करके उनकी सारी तारीफ़ें करते हैं। बोलते हैं कि वो जो वॉर के बाद वो अपने मतलब सेज के साथ बैठ के वो उनकी उनके पास से लोग सुनते हैं, वो सारे अच्छे लोगों को बहुत प्यार करते हैं, वो जो बुरे लोग होते हैं उनको पसंद नहीं करते, उनके वो एनिमी हैं, उनमें सारा गॉड लाइक वर्चू ऐसे लोग उनसे लोग उन्हें बहुत प्यार करते हैं और वो अपनी ड्यूटी को बहुत अच्छे से ये करते हैं, मतलब कैरी करते हैं। उनके सारे यहाँ पे वर्च्यूज़ को बताया गया, राम के जितने भी वर्च्यूज़ हैं। एंड विद इन और फिर बताया जा रहा है कि वो बृहस्पति है, उनसे भी उनका नॉलेज ज़्यादा है, वो बृहस्पति भी उनसे कम्पीट नहीं कर पाते क्योंकि बृहस्पति से सुपीरियर है राम। और बताया जा रहा है कि अब वो कभी अपना जो सुपीरियरिटी है मतलब वो उनके पास जो नॉलेज है उसको भी फालतू चीज़ में वेस्ट नहीं करते, ना लोगों को दिखाने के लिए कि वो कितना जानते हैं, ये सब के लोगों को भी यूज़ नहीं करते। वो वही सब पढ़ा करते हैं। वो एक किंग है मतलब प्रिंस है, वही सब पढ़ा करते हैं जो प्रिंस को पढ़ना चाहिए, जैसे कि वेदास, होली राइट्स, वो सब। और उन्होंने पापा का फेम भी बचाया था एक बार युद्ध करके, उन्होंने पापा को अपने पापा का फेम बचाया था। और फिर बताया जाता है कि वो जानते हैं कि कब कौन सा चीज़ क्लेम करना चाहिए, कब थोड़ा सा वेट करना चाहिए, हर चीज़ में, चाहे वो प्लेज़र हो चाहे वो ड्यूटी हो, हर चीज़ में वो जानते थे। वो अपना जो एंगर भी कंट्रोल कर सकते थे और अपना जो ये बैड प्लेज़र होता है जो कि किसी को दुख देके हमें जो खुशी मिलता है उसको भी वो कंट्रोल कर सकते थे। वो पहले अपना गलती देखते थे फिर दूसरों का। ये सब उनके जो गुड क्वालिटीज़ है वो सब एक्सप्लेन किए जा रहे हैं।
फिर बताया जाता है कि वो एलिफेंट को कंट्रोल कर सकते हैं। वो जो ब्रेव हॉर्स है उनको भी वो माउंट उन पर चढ़ सकते हैं और उनको कंट्रोल कर सकते हैं। वो चैरियट चला सकते हैं बहुत अच्छे से और उनकी तरह बो एंड एरो कोई नहीं चला सकता। उनके हाथ उसमें बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। वो जानते हैं कैसे अटैक किया जाता है, कैसे बो से डील किया जाता है और कैसे एक आर्मी को गाइड किया जाता है एक वॉर के टाइम। इसलिए बाकी भगवान लोग भी उनसे डरते थे कि कहीं उनके साथ उनका कभी युद्ध युद्ध ना हो जाए। फिर बताया जा रहा है कि जो ओल्ड मोनर्च है वो क्या चाहते हैं। बताया जा रहा है कि जो ओल्ड मोनर्च है वो बहुत मतलब ये सब ज़िम्मेदारी से परेशान हो चुके हैं, अब टायर्ड हो चुके हैं और वे सब नहीं करना चाहते। वो बोलते हैं कि अब मैं ये सब अपने बेटे को दे देना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ मेरे बेटे का मैं कोरोनेशन देखूँ कि उसको ब्लेसिंग मिले, वो राजा बने, सब लोग उसको ओबे करे, सब उसके साइड बाय साइड उसको मतलब मेरे साइड बाय साइड वो राजा बने एंड सब लोग उसकी बात सुने और मैं आराम से तब मर सकता हूँ। और फिर बोलते हैं कि उसमें मतलब फेयरेस्ट फॉर्म है, नोबलेस्ट माइंड है और वो चाहते हैं, एग्जामाइन करना चाहते हैं कैसे उनके बेटे उनके साथ थ्रोन को शेयर करते हैं। और उनको बहुत सारे साइंस भी मिल रहे हैं, मतलब उनको अनुभूति हो रही है अपना वीकनेस देख के और उनको वैसे बहुत सारे ये मिल रहा है कि वो भी मरने वाले हैं। आर्थ एंड स्काइज में बहुत सारे साइंस मिल साइन मिल रहा है कि वो बहुत जल्दी मरने वाले हैं। लेकिन जब वो सोचते हैं कि सब लोग राम से इतना प्यार करते हैं
तो उनका जो डर है वो ख़त्म हो जाता है। फिर वो बता रहे कि वो बाहर बाहर से लोग आए हुए हैं एंड सब जो दशरथ है वो सबको वेलकम किए, उनको अच्छे से रहने दिए, सब ट्रीट किए उनको अच्छे से, जैसे कि कोई अपने बेटे को करता है, एक फादर की तरह वो सबका ख्याल रखे। एंड बट वो दो जन को बुलाना भूल गए थे। वो पहले थे कैकेयी के प्रिंस अश्वपति एंड दूसरे थे जनक, जो सीता के फादर थे। और वो बोल रहे हैं कि जब ये सब ख़त्म हो जाएगा, लोगों के साथ डिस्कस हो जाएगा, तब उन दोनों को वो न्यूज़ भेज देंगे और एक हैप्पी न्यूज़ भेजेंगे कि देख, ये राम को राजा बनाया जा रहा है, ये न्यूज़ उनको भेजा जाएगा। और वो अब जाके अपने थ्रोन पर बैठते हैं एंड सब लोग उनको रेस्पेक्ट करते हैं। उसके बाद जितने सेज रहते हैं उन लोग उसको अब मतलब आशीर्वाद देते हैं एंड ऐसे करके स्टोरी एंड होता है Canto 1 का।